Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास हिंदी एनसीईआरटी के पाठ सात, Kya Nirash Hua Jaye के प्रश्न अभ्यास को करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे आपके विचार से का प्रश्न एक, लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है? तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, लेखक को लोगों ने धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। इसके निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। पहला कारण हो सकता है, लेखक केवल उन्हीं बातों का हिसाब नहीं रखता है जिसमें उसने धोखा खाया है, यानी कि लेखक सिर्फ नेगेटिव बातें नहीं देखता, वो पॉजिटिव बातें भी देखता है। लेखक को बहुत सी वे घटनाएँ याद हैं जब लोगों ने उसकी मदद की और सांत्वना दी। लेखक आशावादी विचार रखने वाला व्यक्ति है। लेखक के साथ कम ही विश्वासघात हुआ है। लेखक अन्य व्यक्ति के दोषों के साथ-साथ उसकी अच्छाइयों को देखकर अच्छाइयों को भी उजागर करता है। प्रश्न दो, समाचार पत्रों, पत्रिकाओं और टेलीविजन पर आपने ऐसी अनेक घटनाएँ देखी सुनी होंगी जिनमें लोगों ने बिना किसी लालच के दूसरों की सहायता की हो या ईमानदारी से काम किया हो। ऐसे समाचार तथा लेख एकत्रित करें और कम से कम दो घटनाओं पर अपनी टिप्पणी लिखें। तो ये जो प्रश्न है इसका उत्तर आपको स्वयं देना है। प्रश्न तीन है, लेखक ने अपने जीवन की दो घटनाओं में रेलवे के टिकट बाबू और बस कंडक्टर की अच्छाई और ईमानदारी की बात बताई है। आप भी अपने या अपने किसी परिचित के साथ हुई किसी घटना के बारे में बताइए जिसमें किसी ने बिना किसी स्वार्थ के भलाई, ईमानदारी और अच्छाई के कार्य किए हों। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, यह घटना उस समय की है जब दिल्ली में प्राथमिक अध्यापकों की नियुक्ति कर्मचारी चयन आयोग द्वारा की जाती थी। यानी कि यहाँ पर हमने एक कहानी लिखी है कि यह उस समय की बात है जब दिल्ली में प्राथमिक अध्यापकों की नियुक्ति कर्मचारी चयन आयोग द्वारा की जाती थी। मेरे एक मित्र ने भी समय से आवेदन पत्र भरकर भेज दिया। परीक्षा की तिथि की सूचना पहले से ही ज्ञात थी। यानी कि लेखक का एक मित्र था, तो या हम कह सकते हैं कि हमने ये कहानी लिखी है तो हमारा एक मित्र था जिसने कि टीचर के लिए एक जॉब थी उसके लिए अप्लाई किया था और आवेदन पत्र भेज दिया था और उसे पता था कि उसकी परीक्षा, उसका एग्ज़ाम कब होना है।
परीक्षा तिथि निकट आने पर जब उसे प्रवेश पत्र लिखित परीक्षा हेतु यानी कि एडमिट कार्ड न मिला तो वह अपने सभी प्रमाण पत्र और फ़ोटो सहित दो दिन पूर्व दिल्ली आ गया। कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय जाने पर उसे पता चला कि उसका आवेदन पत्र इस कार्यालय को नहीं मिला है। 700 किलोमीटर दूर से आया मेरा मित्र बहुत निराश हुआ, पर हिम्मत नहीं हारी। उसने अन्य क्लर्कों से इस विषय में जानना चाहा तो कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिला। हाँ, एक क्लर्क ने उसे कोने में बने कमरे की ओर जाने को कह दिया। वह कमरा क्षेत्रीय निदेशक का था। शिष्टाचार पूर्वक जब मेरे मित्र ने अपनी व्यथा यानी अपनी परेशानी क्षेत्रीय निदेशक महोदय को बताई तो उन्होंने पूछा, क्या प्रमाण है तुम्हारे पास फॉर्म भरने का? यानी ये क्या तुम्हारे पास सबूत है, क्या प्रमाण है कि तुमने फॉर्म भर के भेजा था? साधारण डाक से तथा भर्ती शुल्क लगे फॉर्म को भेजने का उसके पास कोई प्रमाण न था। फिर भी उसने कहा कि मेरे पास 700 किलोमीटर दूर से आने का यह टिकट ही एकमात्र प्रमाण है। क्षेत्रीय निदेशक जी ने बात में सत्यता महसूस करते हुए उसे प्रार्थना पत्र लिखने को कहा और उस पर हस्ताक्षर कर कमरा संख्या 312 में जाने को कहा, जहाँ उससे उसी समय आवेदन भरवाकर उसी भवन के तृतीय तल पर परीक्षा तिथि के समय अनुसार परीक्षा देने के लिए कहा गया। नियत समय पर साक्षात्कार हुआ और मेरा मित्र आज शिक्षक है। क्षेत्रीय निदेशक महोदय के इस निस्वार्थ, भलाई, ईमानदारी और अच्छाई के कार्य के लिए वह आज भी कृतज्ञता पूर्वक उन्हें याद करता है। अब हम देखेंगे पर्दाफाश का प्रश्न एक, दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? आपने देखा होगा स्टूडेंट्स कि आजकल न्यूज़ चैनल्स पे बहुत से लोगों के दोषों के पर्दाफाश किए जाते हैं, उनके बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पर प्रश्न ये है कि किसी का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे स्टूडेंट्स, दोषों का पर्दाफाश करना निम्नलिखित परिस्थितियों में बुरा रूप ले सकता है। पर्दाफाश का उद्देश्य किसी भलाई के कार्य से संबंधित ना हो, यानी कि पर्दाफाश तो किया जा रहा है लेकिन वो अच्छे काम के लिए, भलाई के लिए नहीं किया जा रहा, तब इसको हम कह सकते हैं कि ये सही नहीं हो रहा है।
इसका उद्देश्य किसी व्यक्ति या संस्थान को बदनाम करना हो, यानी कि पर्दाफाश सिर्फ़ इसलिए किया जा रहा है कि किसी को बदनाम किया जाए, तब भी ये ठीक नहीं है। सत्यता को जाने समझे बिना ही पर्दाफाश करने की कोशिश की जा रही है, यानी कि सच का पूरा पता नहीं है, लेकिन पर्दाफाश कर रहे हैं, ये भी सही बात नहीं है। पर्दाफाश करने वाला व्यक्ति का उद्देश्य पैसा कमाना या किसी व्यक्ति विशेष को बदनाम करना हो, यानी कि सिर्फ़ इसलिए पर्दाफाश किया जा रहा है कि किसी से पैसे कम, इस काम से पैसे कमाए जा सके या किसी को बदनाम किया जा सके तो ये भी ठीक बात नहीं है। पर्दाफाश होता है किसी गलत काम को सबके सामने लाना, जब उसमें प्रसिद्धि पाने की आकांक्षा छुपी हो, यानी कि पर्दाफाश इसलिए किया जा रहा है कि हम फ़ेमस हो जाए, हम प्रसिद्ध हो जाए तो ये भी ठीक नहीं होता। प्रश्न दो है, आजकल के बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं। इस प्रकार समाचारों और कार्यक्रमों की सार्थकता पर तर्क सहित विचार लिखिए। यानी कि आजकल के बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनलों में दोषों का पर्दाफाश हो रहा है तो इस बारे में आप क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, तर्क सहित बताइए, रीजन के द्वारा बताइए। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, आजकल बहुत से समाचार पत्र या चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं। इस प्रकार के कार्यक्रमों की सार्थकता तो है, किंतु इनके पीछे समाचार पत्र, संपादक, रिपोर्टर या चैनल का उद्देश्य नेक होना चाहिए। इनका उद्देश्य समाचार पत्र या चैनल की लोकप्रियता बढ़ाना, किसी व्यक्ति या संस्था विशेष को बदनाम करने की भावना, ब्लैकमेल कर आनन फानन में यानी जल्दबाजी में धन कमाने की भावना आदि नहीं होनी चाहिए। यदि इनके पीछे छिपे उद्देश्य नेक है तो ये कार्यक्रम सार्थक है। अब हम देखेंगे कारण बताइए, निम्नलिखित के संभावित परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं। आपस में चर्चा कीजिए, जैसे ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है, परिणाम भ्रष्टाचार बढ़ेगा। यानी कि आजकल अगर कोई व्यक्ति ईमानदार है तो उसे मूर्ख समझा जाता है, तो इसका क्या परिणाम होगा, इससे भ्रष्टाचार बढ़ेगा। अब प्रश्न एक है, सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। भीरू यानी कि डरपोक, यानी कि आजकल सिर्फ डरपोक लोग या जो मजबूर लोग हैं वही सच्चे होते हैं। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे कि इसका क्या परिणाम हो सकता है। लोगों का सच्चाई से विश्वास उठ जाएगा और झूठ और फरेब का कारोबार फले फूलेगा। यानी अगर आज ये मान लिया जाए कि केवल डरपोक लोग और जो मजबूर लोग होते हैं वही सच बोलते हैं, उन्हीं में सच्चाई होती है, तो इसका परिणाम बहुत खराब होगा। इससे तो लोगों का सच्चाई से विश्वास ही उठ जाएगा और हर तरफ झूठ और फरेब फैल जाएगा।
प्रश्न दो है, झूठ और फरेब का, का, का रोज़गार करने वाले फल फूल रहे हैं तो इसका क्या परिणाम होगा? लोगों की मानवीय मूल्यों से आस्था उठ जाएगी, यानी लोगों का जो मानवीयता होता है उससे विश्वास उठ जाएगा। प्रश्न तीन है, हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम दिख रहा है तो इसका क्या परिणाम होगा? लोगों द्वारा एक दूसरे को शक की दृष्टि से देखा जाएगा तथा किसी पर भी विश्वास करना मुश्किल हो जाएगा। अब हम देखेंगे सार्थक शीर्षक का प्रश्न एक, लेखक ने लेख का शीर्षक Kya Nirash Hua Jaye क्यों रखा होगा? क्या आप इससे भी बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं? तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, लेखक ने लेख का शीर्षक Kya Nirash Hua Jaye इसलिए रखा होगा जिससे कि लोगों को यह न लगे कि लेखक अपने विचार पाठकों पर थोप रहा है और इस शीर्षक से लेखक की जिज्ञासु भावना का पता चलता है। संभवतः कुछ लोग इस वातावरण में निराश हो चुके हों और कुछ आशावादी हों कि निराश होने की आवश्यकता नहीं है, इस रात की सुबह तो होगी ही। स्वयं लेखक की आशावादिता का पता चलता है, यानी ये जो शीर्षक है Kya Nirash Hua Jaye, इससे हमें ये पता चलता है कि जो लेखक है वो आशावादी है कि वह ऐसे वातावरण से भी निराश नहीं है। इस लेख का एक अन्य शीर्षक इस रात की भी सुबह होगी हो सकता है। प्रश्न दो है, यदि Kya Nirash Hua Jaye के बाद कोई विराम चिन्ह लगाने के लिए कहा जाए तो आप दिए गए चिन्हों में से कौन सा चिन्ह लगाएँगे? यहाँ पर हमें कुछ चिन्ह दिए गए हैं और हमसे ये पूछा गया है कि Kya Nirash Hua Jaye के बाद हम इनमें से कौन सा चिन्ह लगाएँगे। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, Kya Nirash Hua Jaye के बाद कोई चिन्ह लगाने के लिए कहा जाए तो मैं प्रश्नवाचक चिन्ह लगाऊँगा। इसका कारण यह है कि इस शीर्षक से लेखक की जिज्ञासा की भावना का पता चलता है। ऐसा लगता है कि लेखक प्रश्नवाचक शैली में पूछकर पाठकों से जवाब की अपेक्षा करता है, भले ही पाठक अपना जवाब हाँ या नहीं में दे। प्रश्न तीन है, आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है, पर उन पर चलना बहुत कठिन है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, मैं इस बात से पूर्णतया सहमत हूँ कि आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है, पर उन पर चलना बहुत कठिन है। इसका तर्क यह है कि हम सभी आदर्शों की बातें तो करते हैं, पर उनके पालन में हमारे सामने नाना प्रकार की यानी अलग अलग प्रकार की संभावनाएँ तथा हमारी स्वार्थपूर्ण मनोवृत्ति आ जाती है। अब एक उदाहरण के द्वारा इसे समझते हैं। हम दहेज के विरोध में आदर्श की बातें उस समय करने लगते हैं जब हमें अपनी लड़की की शादी करनी होती है, किंतु इस आदर्श का पालन हम तब नहीं कर पाते हैं जब हमें अपने बेटे की शादी करनी होती है। हमारी स्वार्थपूर्ण पूर्ण मनोवृत्ति हमारे सामने आ खड़ी होती है और हम अपने ही आदर्श का पालन करने में अक्षम हो जाते हैं। यहाँ पर करने के बाद में लगाइएगा, यानी कि हम अपने ही आदर्श का पालन करने में अक्षम हो जाते हैं। अब हम देखेंगे सपनों का भारत। हमारे महान मनीषियों के सपनों का भारत है और रहेगा। मनीषियों मतलब विद्वान, महान व्यक्ति। प्रश्न एक, आपके विचार से हमारे महान विद्वानों ने किस तरह के भारत के सपने देखे थे? लिखिए। मेरे विचार में हमारे महान विद्वानों ने भारत के लिए सपना देखा था कि भारत में कोई गरीब, दुखी, निरक्षर ना रहे, सभी स्वस्थ हो, देश भ्रष्टाचार, हिंसा, आतंकवाद, घृणा, चोरी, लूट खसोट आदि से मुक्त हो, लोगों को भी, लोगों के बीच समरसता हो यानी कि प्रेम हो, सभी प्रसन्न हो। ऐसे भारत का जो सपना है वो हमारे महान विद्वानों ने देखा था। प्रश्न दो है, आपके सपनों का भारत कैसा होना चाहिए? लिखिए। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, हमारे सपनों का भारत प्रदूषण मुक्त, हरा भरा तथा विकसित देश के रूप में हो, जिसमें हर हाथ को काम, सभी को शिक्षा, स्वास्थ्य तथा पेट भर भोजन मिले, लोगों में परस्पर भाईचारा तथा एक दूसरे के लिए प्यार एवं सम्मान हो। भारत एक बार पुनः ज्ञान के क्षेत्र में विश्व गुरु की संज्ञा से विभूषित हो जाए। अब हम देखेंगे भाषा की बात। प्रश्न एक है, दो शब्दों के मिलने से समास बनता है। समास का एक प्रकार है द्वंद्व समास। इसमें दोनों शब्द प्रधान होते हैं। जब दोनों भाग प्रधान होंगे तो एक दूसरे में द्वंद्व यानी कि स्पर्धा या होड़ की संभावना होती है। कोई किसी से पीछे नहीं रहना चाहता। जैसे चरम और परम को हम ऐसे लिख सकते हैं, चरम परम, भीरु और बेबस, भीरु बेबस।
ये जो चिन्ह होते हैं, होता है, इसे हम योजक चिन्ह कहते हैं। दिन और रात को हम ऐसे लिख सकते हैं, दिन रात। और के साथ आए शब्दों के जोड़े को और हटाकर योजक चिन्ह भी लगाया जाता है, जैसे कि यहाँ पर हमने लगाकर दिखाया। चरम और परम और हटाया और इसको इस तरीके से लिख दिया, चरम परम और बीच में क्या आ गया, योजक चिन्ह। कभी कभी एक साथ भी लिखा जाता है। द्वंद्व समास के बारह उदाहरण लिख ढूंढ कर लिखिए। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे द्वंद्व समास के बारह उदाहरण, आरोप, प्रत्यारोप, लोभ, मोह, कायदे कानून, मार पीट, दया माया, मारने पीटने और इन सभी के बीच में ये योजक चिन्ह है। फल फूल, काम क्रोध, सुख सुविधा, भोजन पानी, सच्चाई ईमानदारी, ठगी वंचना। यहाँ पर स्टूडेंट्स ये फल फूल है तो यहाँ पर ये बड़े ऊ की मात्रा आएगी। प्रश्न दो है, पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण खोज कर लिखिए। तो सबसे पहले हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण देखेंगे। भारतवर्ष, तिलक, गांधी, रविंद्रनाथ ठाकुर, मदन मोहन मालवीय। अब हम जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण देखेंगे। समाचार पत्र, समाचार, देश, आदमी, व्यक्ति, आर्य, द्रविड़, हिंदू, मुसलमान, कृषि, मनीषी, जीविका, दवा, धर्म, कानून, समाज, महिला, रेलवे स्टेशन, टिकट, टिकट बाबू, पत्नी, वाणिज्य, बच्चे, यात्री, कंडक्टर, ड्राइवर, नौजवान, डाकुओं, पंडित जी, दूध, बस, बस अड्डा, गीत, भगवान, प्रभु, लोटा, बस। ये सभी जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। अब हम भाववाचक संज्ञा के उदाहरण देखेंगे। ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी, चिंता, ईमानदारी, मूर्खता, सच्चाई, आस्था, भ्रष्टाचार, लोभ, मोह, काम, क्रोध, भूख, स्वास्थ्य, आध्यात्मिकता, प्रेम, चोरी, बुराई, अच्छाई, भावना, गलती, संकोच, वंचना, खराबी, मनुष्यता, दया, माया, धोखा, विश्वासघात, संयम।
याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि वंचना का मतलब होता है धोखा। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.